हेलो दोस्तों, welcome to मेरा यूट्यूब चैनल Hari Technical और आप सब दोस्तों को मेरा इस चैनल में स्वागत है। दोस्तों जो नए दोस्त देख रहे हैं, नीचे देखिए subscribe लिखा है, उसको प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन आएगा उसको प्रेस कर दीजिए। उससे क्या होगा दोस्तों, मैं फर्स्ट फर्स्ट जो भी वीडियो डालूंगा आप लोगों के पास नोटिफिकेशन जाएगा और मेरा लेटेस्ट लेटेस्ट वीडियो जो LED रिपेयरिंग का है आप दोस्तों फर्स्ट फर्स्ट देख सकते हैं, आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को subscribe करना मत भूलिए। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ वो लाया हूँ टुडे कमेंट बॉक्स का। तो चलिए दोस्तों आप लोग जो कमेंट किए हैं उनका answer देने के लिए, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला कमेंट लेने वाला हूं आलोक मिश्रा, इसमें क्या लगा है कि ये तेज जले, इन्होंने दो कमेंट किया है, फिर बहुत धीमा जल रहा है। तो दोस्त मैं बता दूं आपको कि धीमा जलने का मैं वीडियो दो तीन बनाया हूं, आप देख के पहले समझ लीजिए धीमा क्यों जलता है। आ, उसके बाद मैं आपको आप पहले सॉल्यूशन बता दे रहा हूं उसमें धीमा जलने का क्या-क्या कारण आता है। एक कारण आता है, पहला कारण जो आपका ये जो एसएमडी लाइट लगा हुआ है इसमें से अगर कोई दो चाहे एक फ्यूज़ हो जाए तभी भी धीमा कभी-कभी जलता है, ठीक है दोस्तों। तो उसको क्या कीजिएगा, इसको हटा के इसमें आपस में शॉर्ट कीजिएगा तो आपका ये ओके हो जाएगा, ठीक है। अगर इस तरह से ओके नहीं हो रहा है तो आप कैपेसिटर देखिएगा, ये इसके वजह से भी धीमा जलता है, ठीक है। और ट्रांसफार्मर ख़राब होने का बाद भी धीमा जलता है, ठीक है। तो ये आप दो तीन चेक कर लीजिएगा और मेरा जो वीडियो है आप देख लीजिएगा धीमा जलने का क्या कारण है, ठीक है। उसके बाद में आप अपना LED ओके कर लीजिएगा। ये तो हो गया आपका कमेंट। और नेक्स्ट कमेंट लेने वाला हूँ कंचन सरकार, धीमा क्यों जलता है? तो धीमा जलने का यही कारण है, अगर आपका LED में अगर एसएमडी दो फ्यूज हो गया चाहे एक फ्यूज हो गया तो धीमा जलता है, तो आप उसका शॉर्ट करके देख सकते हैं। अगर आपको ये छोटा वाला एमपीसीबी, एसएमडी लाइट अगर आपको चेक करना है तो मल्टीमीटर से चेक कर दीजिएगा, नहीं तो चार्जिंग लगा के उसका सॉकेट से चेक, चेक, चेक कर सकते हैं कि ये कौन सा सही है कौन सा ख़राब है। इसका भी मैं वीडियो बनाया हूँ। जिन दोस्तों को अगर ये, ये सब वीडियो देखना है तो यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं, Haritechnical आएगा, फ्रंट में ही आ जाएगा और उसमें जितना वीडियो है जो जो प्रॉब्लम है वो भी देख सकते हैं आप। Haritechnical करके सर्च कीजिए यूट्यूब पर और जितना वीडियो है देख के आप देख सकते सीख सकते हैं। तो ये हो गया धीमा जलने का। नेक्स्ट जो कमेंट लेने वाला हूँ वो ला, वो लेने वाला हूँ विकास यादव। इन्होंने लिखा है इसमें जो ब्लैक ब्लैक छोटा छोटा जो दो ट्रांसफार्मर लगा है उसके स्टील के पतलिया में खराब है क्या, ये उसकी जगह कोई और लगा दे तो चलेगा। तो दोस्त मैं बता दूं आपको, आप जो वीडियो देखे हैं उसका मैं लाया हूं, इसको बोलते हैं डीसी टू एसी चौक। ये चौक है, ये दोस्तों देखिए लिखा हुआ है 12 से 18 वाट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए ये चौक का बात बोल रहे हैं। तो दोस्त मैं आपको इसमें दिखा दे रहा हूँ, ये इसमें आप, इसमें देखिए डीसी दीजिएगा तो ये एसी इसमें से पास करेगा, डीसी कनेक्शन कीजिएगा इसमें तो इसमें एसी पास करेगा, ठीक है। तो इसको मैं आपको खोल के बता दे रहा हूँ, इसमें आपको अच्छा सा समझा दे रहा हूँ। आप अगर समझ जाएंगे तो आप अपना चेक कर सकते हैं। ये जो देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, इस सर्किट में आप जो काला काला जो पतला पतला जो स्टील का लगा है वो बोल रहे हैं, तो ये देखिए ये ट्रांस ट्रांसफार्मर नहीं है, ये ट्रांसफार्मर ये रहा है, ये इसको ट्रांजिस्टर बोलते हैं कि ये जल्दी अगर आपका क्या प्रॉब्लम है सर्किट में वो बताइए तो उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसका मैं एक वीडियो भी बनाया हूँ, जाके इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके देख लीजिएगा। ट्रांसफार्मर दोस्त इसको बोलते हैं, ये ट्रांजिस्टर बोलते हैं इसको, ठीक है। तो आप ध्यान से समझ लीजिए, काला काला जो बोल रहे थे स्टील लगा हुआ है, ये ट्रांजिस्टर है। इसका इसका रिपेयरिंग का मैं वीडियो डाला हूँ, जाके देख सकते हैं और अपना ये चौक डीसी वाला डीसी टू एसी चौक ओके कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका कमेंट का आंसर। और मैं नेक्स्ट जो लेने वाला हूँ S S music eight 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 four eight है, हाँ। इन्होंने लिखा है सर जी आपका सोल्डिंग लोकल है इसलिए नहीं गर्म हुआ है, ओरिजिनल लीजिए। हाँ दोस्त आप ठीक बोले। देखिए ये जो मैं इस्तेमाल करता हूँ, ये मेरा जो सोल्डिंग आयरन है ये लोकल ही है, मेरा लोकल ही इस्तेमाल करता हूँ, इसी से काम चलता है मेरा। और ओरिजिनल का बात बोल रहे हैं तो दोस्त ओरिजिनल भी मैं लूँगा, ठीक है, ठीक है दोस्त, आप सही पहचाने, ये लोकल है। अब ये आपका भी हो गया। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन ले रहा हूँ उनका है नगेंद्र, हमको समझाइए कनेक्शन करिए। तो दोस्त आप जिस वीडियो पर कमेंट किए हैं वो है board connection, electric board connection. और दोस्त उस एलईडी बोर्ड कनेक्शन का मैं तीन चार वीडियो डाला हूँ, एकदम अच्छा से समझाया हूँ। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप फिर से कमेंट पहले वीडियो जाके देखिए, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा अच्छा से समझा के, ठीक है दोस्त। आपका भी आंसर मिल गया। नेक्स्ट जो लिख रहे हैं वो है अशोक कुमार, कृपया ये बताइए कि तीन एमपीसीबी को मिलाकर कितने वाट का लाइट तैयार होगा तथा ड्राइवर कितने वाट का लगाना होगा। तो दोस्त मैं आपको बता दूं, देखिए ये जो सर्किट है इससे मैं चार एमपीसीबी जलाने का कोशिश किया, लेकिन इस सर्किट से चार नहीं सिर्फ तीन ही जलेगा। नौ वाट का जो एमपीसीबी होता है, ये देखिए मेरे पास नौ वाट का एमपीसीबी है, इसका मैं तीन तीन पीस ए इस सर्किट से ये तीन पीस पूरा लाइटिंग ग्लो करेगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और ज़्यादा दिन चलेगा। मैं इस तरह का बना के अपने घर में इस्तेमाल करता हूँ, एक सर्किट से तीन नाइन वाट का एमपीसीबी। इसका मैं वीडियो बनाया हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके समझिए सीखिए और इस तरह का बनाइए सर्किट, एक सर्किट से तीन एमपीसीबी कैसे जलता है, ठीक है। और दोस्त मैं बता दूं, इस टाइप का आपका नॉर्मल अगर कोई सर्किट है तो देखिए इस टाइप का अगर सर्किट मिलेगा आपको तो मार्केट से लेके आ सकते हैं। इसका देखिए कैपेसिटर देख लीजिए 400 वोल्ट का है, 4.7 यूएफ का है। और इसमें दोस्तों आईसी आईसी है और ब्रिज रेक्टिफायर है और एक ट्रांसफार्मर है और कुछ नहीं है। और ये दोस्तों थोड़ा दमदार सर्किट है, इससे तीन एमपीसीबी 9 वाट का जलता है, ठीक है दोस्त। तो आपका भी आंसर हो मिल गया। नेक्स्ट जो मैं कमेंट लेने वाला हूँ, एलईडी गर्म होने का क्या कारण हो सकता है? विजय गौतम जी लिख रहे हैं, सॉल्यूशन प्लीज। तो दोस्त मैं बता दूं आपको, एलईडी दोस्त गर्म हो गई जब इलेक्ट्रिक से जलाइएगा तो थो, थोड़ा हीट होगा। अगर आपका सर्किट में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका आंसर देने का पूरा पूरा कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब नेक्स्ट मैं जो लेने वाला हूँ, सुरेश रा, राजोरा सर, मैंने कैपेसिटर और ट्रांसफार्मर दोनों चेंज कर किया फिर भी वोल्टेज कम दिखा रहा है, क्या करूं? तो दोस्त मैं आपको बता दूं, आप ट्रांसफार्मर और कैपेसिटर चेंज कर दिए और तभी भी आपका लो वोल्टेज दिखा रहा है। तो दोस्त मैं बता दूं, आप पहले प्रॉब्लम ठीक से पकड़िए और कौन सा कंपोनेंट कौन सा इस्तेमाल में आता है पहले ये बेसिक सीखिए, उसके बाद में आप एक बार दो बार में तीन बार में जैसे आप फॉल्ट पकड़ सकते हैं। जैसे पहला स्टेप जो होता है ये कंपोनेंट के ऊपर आता है। आप देखिए, अगर आप एमओबी चेक कर लीजिएगा, एमओबी भी ख़राब होने के बाद वोल्टेज आगे नहीं भेजेगा। और दोस्त कैपेसिटर जो है ये भी ख़राब होने से नहीं भेजता है, तो आप कैपेसिटर चेंज कर देते ठीक है। लेकिन आप एमओबी और अगर आपका सर्किट में रेजिस्टेंस लगा है तो चेक कर लीजिएगा कि एमओबी और रेजिस्टेंस सही है कि नहीं। पहले इधर से स्टार्ट कीजिएगा कोई भी सर्किट से, के बाद में ही आगे एक कीजिएगा। पहले इधर में फॉल्ट चेक कर लीजिए, तो आपका दोस्त ये आंसर मिल गया। और दोस्त एक दोस्त ने और लिख, चेतन लिख रहे हैं, एसएमडी कंपोनेंट जल गया है तो क्या करें? तो दोस्त इसका दो ही उपाय है। अगर आपका जो M S M D light अगर ये ख़राब हो चुका है तो इसको चेंज कर दीजिए। अगर एक फ्यूज है तो उसको सोल्डिंग कर दीजिए। और अगर आपको ये सोल्डिंग ज़्यादा दिन नहीं टिक रहा है आपके घर पे, तो इसका मैं एक उपाय और बता रहा हूँ। देखिए ये आईसी के पास में देखिएगा तीन रेजिस्टेंस लगा रहता है, तीन रेजिस्टेंस लगा रहता है, उसमें से एक जो ज़्यादा वोल्टेज का है उसको निकाल दीजिएगा तो आपका ए आगे वाला एमपीसीबी नहीं कभी ख़राब होगा। इसका एक वीडियो बनाया हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके देख सकते हैं, ठीक है। <coughs> ठीक है दोस्त। और दोस्तों आज का कमेंट इतना ही। अगर दोस्तों आप लोगों को कोई भी कमेंट में कोई भी डाउट है आपको LED रिपेयरिंग करने का, तो मुझे बढ़िया से कमेंट कीजिए, मैं उसका बढ़िया से आंसर दूंगा। और दोस्तों आप अपना LED ओके कर लीजिएगा। अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा और आपका LED ओके हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया था दोस्तों लाइक करना मत भूलिए, नए दे, देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watch Hari technical, thanks.